अपना इंशुरेंस वाला लिया जा सकता है इसमें टर्म 25 साल का है यानि 25 साल तक आपको पैसे देने है और 25 साल के बाद आपको मेच्योर्टी मिलेगी और इसमें minimum sum assured 1,00,00 है मतलब आप कम से कम 1,00,00 का वीमा ले सकते हैं और maximum इसमें कोई limit नहीं है मतलब आप कितना भी बड़ा बीमा ले सकते हैं प्रीमियम में section 80C के तहट tax rebate है मतलब आप जो किष्ट भरते हैं उसमर आयकर की पूरी छूट मिलेगी और maturity section 10D की कारण tax free है इसमें 2 साल बाद आप loan करा सकते हैं या surrender भी करा सकते हैं चली एक एक्जामपल से समझते हैं मिस्टर रमेश जिनकी उम्र 30 साल है वो कुछ दिन पहले ही पिता बने हैं और वो ये plan अपने बेटे कृष्णा के लिए लेते हैं रमेश जी 10 लाग का बीमा अपने बेटे कृष्णा के लिए लेते हैं तो रमेश जी को हर दिन 116 रुपे जमा करने हैं और जब कृष्णा 18 साल के हो जाएंगे तो उन्हें मिलेंगे दो लाग रुपे और फिर जब कृष्णा 20 साल के हो जाएंगे तो उन्हें मिलेंगे दो लाग रुपे और जब कृष्णा 22 साल के हो जाएंगे तो उन्हें मिलेंगे दो लाग रुपे और कृष्णा के 25 जनम दिन पर उन्हें मिलेंगे 19,75,000 रुपीज अगर Mr. Ramesh के साथ कुछ miss happening हो जाती है तो उनके परिवार को तुरंद 10 लाक रुपे मिल जाएगा और उन्हें कोई किष्ट जमा नहीं करनी पड़ेगी और maturity पहली ही की तरह मिलेगी और दोस्तों यहाँ एक PWB यानि premium waiver benefit लिया है जिससे किष्ट जमा करने वाला अगर नहीं रहता है तो future की सारी किष्ट माफ हो जाती है आप अगर कोई child plan लेते हैं तो यह benefit जरूर ले Friends यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपकी कोई query हो या कोई suggestion हो तो भी हमें जरूर बताएं इन future में आप किस टॉप की वीडियो चाहते हैं हमें कमेंट करके बताएं Thank you Thank you for watching Please like, subscribe, share and press the bell icon